नमस्कार, स्वागत है आप सभी का चाणक्य कोचिंग क्लास बहराइच में। तो जैसे हम लोग UP B.ED entrance exam से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहे हैं आपको बराबर, तो उसी श्रृंखला में आगे आज हम BRANCH ACCOUNT से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं, जिनको बिना देर के हुए मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ। तो एक एक क्वेश्चन को देखिए और उनको सॉल्व करिए। अगर आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। देखिए, अब शाखा समायोजन खाता बनाया जाता है, तो शाखा समायोजन खाता यानी ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट किसके द्वारा बनाया जाता है? तो ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट जो बनाया जाता है वो head office of dependent branch, आश्रित शाखा के प्रधान कार्यालय द्वारा बनाया जाता है। किसके द्वारा बनाया जाता है? आश्रित शाखा के प्रधान कार्यालय द्वारा बनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। इसके बाद अंतिम स्कंद की राशि ज्ञात करने के लिए बनाना होता है, यानी क्लोजिंग स्टॉक जब नहीं दिया होता है तो क्लोजिंग स्टॉक बनाने जो है निकालने के लिए क्या बनाते हैं, तो आपको बता दें कि क्लोजिंग स्टॉक के लिए आप बनाते हैं मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट, और अगर क्लोजिंग डेप्टर्स कैलकुलेट करना होता है तो उसके लिए बनाते हैं ब्रांच डेप्टर्स अकाउंट। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी होगा क्या, स्मारक स्कंद खाता, मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट बनाते हैं। शाखा खाता में सम्मिलित नहीं होगा। शाखा खाता में क्या सम्मिलित नहीं होता? नगद विक्रय, अंतिम स्कंद, मुख्य कार्यालय को लौटाया गया माल, अशोध ऋण। तो शाखा खाता में आपका बैड डेब्ट सम्मिलित नहीं किया जाएगा। क्या नहीं लिखेंगे आप? ऑप्शन नंबर तीन का जो डी होगा, क्या अशोध ऋण, बैड डेब्ट्स आप रिकॉर्ड नहीं करेंगे, बैड डेब्ट्स रिकॉर्ड नहीं, नहीं की जाएगी। ठीक, अगला, स्कंद के अंतिम देनदार की गणना में सम्मिलित होता है। स्कंद के अंतिम देनदार यानी क्लोजिंग डेप्टर्स, क्या जब आप कैलकुलेशन करते हैं तो यह लिखते हैं, तो डेप्टर्स जो होते हैं वो क्रेडिट सेल्स से रिलेटेड होते हैं, तो इसलिए उसमें क्रेडिट सेल्स लिखा जाएगा। तो ना तो कैश परचेज है, ना क्रेडिट परचेज है, ना कैश सेल्स है, सिर्फ क्रेडिट सेल्स, क्योंकि जो क्रेडिट सेल्स का ही पार्ट होता है वो क्लोजिंग डेप्टर्स होता है, उसी के ऊपर इफेक्ट पड़ता है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर डी होगा। अगला है, देखते जाइए क्वेश्चन जल्दी। स्वतंत्र शाखा वह है जो, अब स्वतंत्र शाखा देखिए ब्रांचेस दो टाइप की होती हैं। ब्रांच अगर आप देखें ऐसे स्टार्टिंग अगर मेन क्लासिफिकेशन करें तो देशी और विदेशी दो होती हैं। जो देसी होती हैं उनमें दो होती हैं, डिपेंडेंट एंड इंडिपेंडेंट। डिपेंडेंट वो होती हैं जो कि अपना कुछ कोई रिकॉर्ड नहीं रखती हैं। इंडिपेंडेंट वो होती हैं जो अपना स्वयं का लेखा करती हैं, लेखा रखती हैं, लेखा पुस्तकें उनकी स्वयं की होती हैं, वो इंडिपेंडेंट ब्रांचेस होती हैं। इनमें ऑप्शन नंबर क्या होगा? सी होगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, स्वयं के लेखा लेखों पर माल क्रय करती हैं, यानी स्वयं जो इनकी अपनी खुद की रिकॉर्डिंग करते हैं उस पर करते हैं। अब आश्रित शाखा वह है, तो आश्रित शाखा वह है जो स्वयं माल क्रय करती है, थोड़ा माल क्रय करती है, मुख्य कार्यालय से माल प्राप्त करती है, मुख्य कार्यालय में बाजार से माल क्रय करती है। तो आपको बता दें डिपेंडेंट जो होती हैं वो डिपेंडेंट ब्रांचेज जो होती हैं जो हेड ऑफिस से ही माल लेती हैं, ठीक है, हेड ऑफिस से ही माल लेती हैं और उसको बेचती हैं, वो डिपेंडेंट ब्रांचेज होती हैं। फिर विदेशी शाखा की दशा में मुख्य कार्यालय और शाखा द्वारा लेखे रखे जाते हैं। विदेशी यानी फॉरेन ब्रांच है फॉरेन, फॉरेन ब्रांच है अगर, तो फॉरेन ब्रांच तो वहाँ उसका हेड ऑफिस कहीं और दूसरे देश में होगा और उसका जो ब्रांच है वो किसी दूसरे देश में होगी, तो उस स्थिति में वो अपनी accounting कैसे करेंगे? तो ये क्या होता है कि जो जहाँ पे स्टेप होता है वो उसी ये वहाँ की मुद्रा में वो अपना लेखा करती है। ऑप्शन नंबर सी होगा। क्या होगा? अपने अपने देश की मुद्रा में, अपने अपने देश की मुद्रा में ही लेखा रखती हैं। ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा, अपने अपने देश की मुद्रा में करती हैं। अगला, विदेशी शाखा की दशा में, विदेशी शाखा की दशा में लेनदारों की राशि परिवर्तित की जाती है, लेनदारों की राशि परिवर्तित की जाती है, तो आठ नंबर का ए होगा। क्या होगा? ए, आठ नंबर का ये हो जाएगा। और क्योंकि ऑप्शन नंबर ए अंतिम दर पर, किस पर? लेनदार जो क्रेडिटर्स होते हैं। देखिए अभी हमने आपसे क्या कहा कि दूसरे देश में उसका हेड ऑफिस है, ब्रांच दूसरे देश में, अब वो अपने अपने देश में जो है वो के देश की मुद्रा में रिकॉर्डिंग करेंगे, लेकिन जब ब्रांच अपना रिकॉर्ड हेड ऑफिस को भेजेंगे तो हेड ऑफिस उसको रिकॉर्ड करेगा ना, हेड ऑफिस उसको रिकॉर्ड करेगा तो उसको कन्वर्ट करेगा, तो कन्वर्ट एक्सचेंज रेट होता है दोनों के बीच के मुद्रा का, तो जो एक्सचेंज रेट होगा वो किस रेट पर कन्वर्ट करेगा, तो ये देखा गया, तो लेनदारों की राशि को परिवर्तित किस पर किया जाएगा, ये किया जाएगा क्लोजिंग रेट पर। किस पर? क्लोजिंग जो एक्सचेंज रेट होगा उस पर करेगा। इससे रिलेटेड कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इससे आते हैं, तो इस पर चलिए हम लोग क्लोजिंग रेट देख लेते हैं। नहीं, क्लोजिंग रेट नहीं, हम लोग कुछ इससे रिलेटेड जो कन्वर्जन रेट है, कौन सा अमाउंट किस मतलब किस पर कन्वर्ट किया जाए, किस एक्सचेंज रेट पे, उसको चलिए हम लोग देख लेते हैं जल्दी से। तो देखिए आप, देखिए क्या है कि स्थायी संपत्ति अगर फिक्स्ड एसेट्स है, अब इसमें एसेट्स है उसका कन्वर्जन रेट है, ये जान लीजिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन कई सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो फिक्स्ड एसेट्स किस पे कन्वर्ट की जाएगी, तो अगर आपने फिक्स्ड एसेट परचेज की है, ठीक है, तो वो प्रचलित दर जिस डेट को आप परचेज करेंगे उस रेट, वो, उस डेट का जो एक्सचेंज रेट होगा उस पर करेंगे। अगर पेमेंट आपने बाद में किया है, परचेज करने के बाद क्रेडिट परचेज कर लिया था, तो जिस डेट को पेमेंट करेंगे उस डेट का, और अगर कोई नहीं दर दी गई है उस समय की, तो जो, जो होगी प्रारंभिक दर होगी। क्या होगी? प्रारंभिक दर पर किया जाएगा। यानी फिक्स एसेट्स को अगर कुछ ना कहा गया हो तो फिक्स एसेट्स को किस पर कन्वर्ट करेंगे, तो ओपनिंग जो एक्सचेंज रेट होगा ओपनिंग एक्सचेंज रेट पे कन्वर्ट करेंगे। ऑप्शन नंबर ठीक, तो ओपनिंग रेट पर इसको कन्वर्ट करेंगे। फिर एक है fixed and long term liabilities. अब सेकंड देखिए fixed and long term liability, इसको किस पर कन्वर्ट करेंगे, तो उस समय की जो प्रचलित दर होगी या फिर नहीं दी है तो प्रारंभिक दर ओपनिंग रेट पर। यानी fixed assets and fixed liabilities दोनों अगर हैं तो किस पर कन्वर्ट की जाएंगी, ओपनिंग रेट पर, ये आपको याद रखना है। फिर करंट एसेट्स जो होती हैं, करंट एसेट्स जो होंगी उन, या करंट लाइबिलिटीज़ होंगी, उनको किस पर कन्वर्ट करेंगे, तो क्लोजिंग रेट पर। किस पर? क्लोजिंग रेट पर, अंतिम दर पर।
प्रारंभिक राहतिया और अंतिम राहतिया, तो जो ओपनिंग स्टॉक है वो ओपनिंग रेट पर कन्वर्ट किया जाएगा और जो क्लोजिंग स्टॉक है वो क्लोजिंग रेट पर कन्वर्ट किया जाएगा। और रेवेन्यू आइटम जो इनकम्स होती हैं वो औसत दर पर एवरेज रेट पर की जाती है, ठीक है, वो एवरेज रेट पर की जाएंगी। अब अगला डूबत ऋण बैड डेब्ट्स किस पर किया जाएगा, तो बैड डेब्ट्स अगर उस डेट तो ये क्लोजिंग रेट पर किया जाएगा। किस पर किया जाएगा आपको याद रखना है, ये किस पर किया जाएगा, क्लोजिंग रेट पर किया जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको इंपॉर्टेंट ये ध्यान रखना था कि कौन सा किस पर कन्वर्ट किया जाएगा, इससे रिलेटेड कई सारे। तो अब ये आगे के क्वेश्चन और देख लीजिए, तो उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन थे इसलिए मैंने उनको वहाँ के रेट मैंने बता दिए हैं। अब अगला है विक्रय मूल्य पर बीस प्रतिशत लाभ का अर्थ है। अगर हमने देखो सेलिंग प्राइस, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई जगह भी आ सकते हैं, कहीं भी एंट्रेंस होता है तो इस तरीके के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि कहा गया है कि अगर सेलिंग प्राइस पे ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट आप ले रहे हो तो लागत पर कितना ले रहे हो। तो ज़रा देखो एजम्पशन ले लो एक बार कि माना कि मेरी सेल्स, अगर मेरी सेल्स कितनी है, मेरी सेल्स है अगर हंड्रेड है, ठीक है, अगर हंड्रेड है तो इस हंड्रेड में क्या होगा, इस रेट के हिसाब से twenty percent on selling price, profit कितना है twenty percent on selling price, मतलब हंड्रेड में ही दोनों चीज़ें हैं, क्या सेलिंग प्राइस भी है और cost cost प्राइस भी है और प्रॉफिट भी है। तो अगर ट्वेंटी प्रॉफिट है तो cost कितनी होगी एट्टी और प्रॉफिट कितना होगा ट्वेंटी। तो अब इस हिसाब से अगर इसको हम cost पे कन्वर्ट करें इस रेट को तो ट्वेंटी अपॉन क्या होगा, twenty upon eighty into hundred, अगर इसको रेट में कन्वर्ट करें अमाउंट को तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, कितना होगा ट्वेंटी फाइव, तो यानी ऑप्शन नंबर नाइन का क्या हो जाएगा सी हो जाएगा। ये फार्मूला याद रखिएगा, sales is equal cost plus, sales is equal cost plus profit. इस पर हम किसी दिन वीडियो लेके आएंगे, बहुत छोटा सा वीडियो, बहुत अच्छा फार्मूला है ये, sales is equal to cost plus profit. इस पर कैलकुलेशन कर सकते हैं आप आसानी से ऐसे क्वेश्चन का। तो इसमें क्या होगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट, यानी अगर सेलिंग प्राइस पे ट्वेंटी परसेंट है तो cost प्राइस पे कितना होगा, तो cost प्राइस पे ट्वेंटी फाइव परसेंट हो जाएगा। ये क्वेश्चन है। अब अगला देखिए क्वेश्चन, अगर आप देखें, देखिए मुख्य कार्यालय ने शाखा को लागत प्लस पच्चीस प्रतिशत पर माल भेजा, मतलब कि वो cost में twenty five percent profit add करके भेजते हैं। तो cost अगर हंड्रेड है ना तो वो माल कितने का जाएगा, एक सौ पच्चीस का बिकेगा। इस हिसाब से अगर लागत मूल्य बीस हज़ार है तो बीजक मूल्य क्या होगा, इनवाइस प्राइस। देखो इनवाइस प्राइस या selling price, invoice price equal to क्या होता है, cost प्लस प्रॉफिट। तो अगर उन्होंने कहा ट्वेंटी फाइव परसेंट, हम cost plus twenty five percent profit add करेंगे तो cost कितनी है, देखिए cost कितनी है बीस हज़ार है। तो जब इनवाइस प्राइस आप निकालेंगे तो बीस हज़ार का पच्चीस परसेंट निकालेंगे तो कितना आएगा, बीस हज़ार का पच्चीस परसेंट अगर आप निकालते हो तो पाँच हज़ार आएगा। अब इसमें अगर बीस हज़ार में पाँच हज़ार जोड़ दिया जाए तो पच्चीस हज़ार हो जाएगा, यानी इनवाइस प्राइस मेरा कितना होगा, पच्चीस हज़ार होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। अगला, यदि शाखा को लागत प्लस तैंतीस से एक बटा तीन प्रतिशत जोड़कर भेजती है तो चालीस हज़ार के बीजक मूल्य का लाभ माल भेजा गया तो लागत मूल्य होगा। मतलब ये कहा उन्होंने कि cost प्लस थर्टी थ्री सही एक बटा तीन है तो और टोटल जो इनवाइस प्राइस है वो चालीस हज़ार है, तो cost प्राइस कितनी होगी। मतलब ये इस इनवाइस प्राइस में दो चीज़ें हैं, क्या cost है और साथ में इसमें प्रॉफिट भी है। अब कितनी cost है कितना प्रॉफिट है तो ये निकालने के लिए तो ये जो तैंतीस से एक बटा तीन परसेंट जो दिया गया है इसको वन by थर्ड भी आप कर सकते हैं। इसको कितना निकाल, ये अगर सॉल्व करेंगे सीधे सीधे ये तो वन by थर्ड हो जाएगा, यानी वन by थर्ड जो होगा cost का वन by थर्ड जो है वो प्रॉफिट होगा, cost का वन by थर्ड जो है प्रॉफिट होगा। तो और दोनों को जोड़ने पे कितना आ रहा है, चालीस हज़ार आ रहा है। तो इस तरीके से अगर इसको सॉल्व करेंगे तो ये निकल के आ जाएगा आपका प्रॉफिट दस हज़ार आएगा, और प्रॉफिट जब दस हज़ार आएगा तो cost कितनी हो जाएगी, तीस हज़ार हो जाएगी। ऑप्शन नंबर सी, अगर सी है। देखो ये इस तरह के क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो कमेंट करिएगा, हम आपको बता देंगे। फिर से दूसरा एक वीडियो ऐसे क्वेश्चन पे और ले आएंगे जो प्रैक्टिकल क्वेश्चन है। अब अगला क्वेश्चन है, विदेशी शाखा खातों में निम्नलिखित में से किस मद को औसत विनिमय दर में परिवर्तित किया जाता है। मैंने भी आपसे कहा था कि रेवेन्यू आइटम्स, आप जो है रेवेन्यू आइटम्स को क्या किया जाता है, ईओआरएस पर कन्वर्ट किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी ये हो गया। अब अगला है शाखा समायोजन खाते की प्रकृति होती है। तो शाखा समायोजन जो खाता होता है, ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट होता है, वो किस नेचर का होता है, तो ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट जो होता है वो रियल अकाउंट नेचर का होता है, यानी वास्तविक खाते ये प्रवृत्ति का, सॉरी ये जो है शाखा, ये रियल, सॉरी यहाँ पे गलती हो रही थी, ये क्या होगा, पर्सनल नेचर का हो जाएगा। किस पर, पर्सनल नेचर का, ऑप्शन नंबर ये, ठीक है, सी होगा, सॉरी ये सी वो ये फिर निकल रहा था, ये सी होगा, पर्सनल नेचर का हो जाएगा। ठीक है, अब इस तरीके से देखिए ये जो है इस जगह थोड़ा सा मिस्टेक पहले जो मैंने बताया था वही सही था, बट जल्दबाजी में थोड़ा क्वेश्चन गलत हो रहा था। जो शाखा समायोजन खाते की प्रकृति होती है वो जो होती है वो वास्तविक प्रकृति की होती है, ऑप्शन नंबर ये होगा, ये वाला सही हो जाएगा। वो जल्दबाजी में मुझे लगा कि वो गलत हो रहा है तो वो इसलिए जो पहले ही बताया था वही सही था। अब प्रधान कार्यालय की पुस्तकों में आश्रित शाखा संबंधी लेखा करते समय नष्ट हुए माल को दिखाया जाएगा। कहाँ दिखाया जाएगा? तो ये स्मृति मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट में दिखाया जाएगा। कहाँ दिखाया जाएगा? मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट में, स्मृत स्कंद खाते में दिखाया जाएगा। मुख्य कार्यालय में शाखा को भेजा गया माल यदि शाखा को प्राप्त नहीं होता है तो मुख्य कार्यालय क्रेडिट करता है। मुख्य कार्यालय से शाखा को भेजा गया माल यदि शाखा को प्राप्त नहीं होता तो मुख्य कार्यालय क्रेडिट करता है। तो बता दें ब्रांच अपने यहाँ लिखता है गुड्स इन ट्रांजिट, बट जो हेड ऑफिस है वो अपने यहाँ ट्रेडिंग अकाउंट को ही क्रेडिट करेगा, यानी ऑप्शन नंबर सी होगा। ठीक, अब अगला क्वेश्चन है, एक विदेशी शाखा के तलपट को, एक विदेशी शाखा के तलपट को प्रधान कार्यालय की मुद्रा में परिवर्तित करते समय अशोध्य ऋण के प्रावधान को परिवर्तित किया जाता है। अब ये bad debts, provision for bad debts किस रेट पर कन्वर्ट किया जाएगा? तो प्रोविजन फॉर बैड डेब्ट्स जो होगा वो क्लोजिंग रेट पर, क्योंकि ये जो क्लोज डेप्टर्स हैं उनको भी क्लोजिंग रेट पर कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। अब अगला, विदेशी शाखा खाते में में स्थायी संपत्तियों को परिवर्तित किया जाता है। फिक्स एसेट्स को किस पर कन्वर्ट किया जाता है? तो फिक्स एसेट को किस पर किया जाता है? ओपनिंग रेट पर। किस पर किया जाएगा? ओपनिंग रेट पर कन्वर्ट किया जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला, एक शाखा सामान्यतया लागत में 20% लाभ जोड़कर माल बेचती है, 20% लाभ जोड़कर माल बेचती है। शाखा ने वर्ष 2012-13 में 1,20,000 का माल विक्रय किया, शाखा द्वारा बेचे गए माल की लागत होगी, यानी कि अब देखो वो प्रॉफिट कितना, cost में 20% प्रॉफिट जोड़ देते हैं तब वो बेचते हैं, तो यानी 100 का माल वो 120 का बेचते हैं। अगर इन्होंने कहा 1,20,000 का मैंने माल बेचा तो cost क्या होगी, तो सीधे सीधे 1 लाख होगी यहाँ पे, क्योंकि 20,000 तो प्रॉफिट होगा, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक, ऑप्शन नंबर बी होगा। अब अगला क्वेश्चन हमारा है, एक शाखा एक शाखा सामान्यतः लागत में 25%, देखिए यहाँ पे लागत में 25%, लागत में 25% माल, वो लागत में 25% लाभ जोड़कर माल बेचती है। शाखा ने वर्ष दो हज़ार बारह तेरह में 2,50,000 का माल बेचा, शाखा द्वारा बेचे गए माल की लागत होगी। तो फिर से यहाँ पे यानी कि 25% प्रॉफिट है, cost का 25% यानी एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस का माल बेचा जा रहा है। सौ वाला माल कितने का बेचा जा रहा है? 125 का। इस हिसाब से जो 200 का माल है वो कितने का बेचा गया होगा? 250 का, यानी 50 रुपये, दो सौ, दो सौ पचास की बिक्री हुई तो कितना लागत थी? 200। इस हिसाब से 2,50,000 की अगर बिक्री हुई तो 2 लाख लागत होगी। कितनी होगी? दो लाख, दो लाख लागत हो जाएगी, ठीक है। इस तरीके से ऑप्शन ये सही हो जाएगा। अगला जो है तो इस 2 लाख होगी। अब एक शाखा सामान्यतः लागत में तैंतीस एक बटा तीन प्रतिशत, ये जो है यहाँ पे देखिए मिसप्रिंट, मिसप्रिंट थी, ये, ये 3% है, तैंतीस एक बटा तीन प्रतिशत लाभ जोड़कर माल बेचती है। तो वर्ष बारह तेरह में 1,50,000 का माल विक्रय किया, शाखा द्वारा विक्रय माल की लागत होगी। तो तैंतीस एक बटा तीन परसेंट अगर <coughs> प्रॉफिट है तो वो इसको अगर विक्रय पर इस रेट को कन्वर्ट करते हैं तो वन by फोर आता है ये कन्वर्जन करने पे। और ऐसे ही बेचे अगर तो अब एक बटा चार इसमें प्रॉफिट होगा और तीन बटा चार इसमें लागत होगी। इस रेट के हिसाब से अगर निकालेंगे तो 1,50,000 का तीन बटा चार निकाल देंगे और आपकी लागत निकल के आ जाएगी। तो कितना आ जाएगा, क्वेश्चन बताइए तो कितना निकल के आ जाएगा? तो ये लागत ये होगी एक लाख बारह हज़ार तीन बटा चार, अगर एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक, ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला विदेशी शाखा खातों में निम्न में से किस मद को औसत विनिमय दर में परिवर्तन किया जाता है? औसत में तो औसत किस पर लागू होता है, औसत विनिमय दर किस पर लागू होगी? तो ये रेवेन्यू आइटम्स पे एवरेज लगाते हैं। किस पर? ये रेवेन्यू आइटम्स पे। अगला जो होगा ये देखिए आप, यदि शाखा को लागत में 20% जोड़कर माल भेजा जाता है तो विक्रय मूल्य पर लाभ आधारित होगा बीजक मूल्य का कितना होगा? अगर लागत में 20% जोड़ते हैं तो विक्रय मूल्य पर प्रॉफिट का रेट क्या होगा? तो विक्रय मूल्य पर जो प्रॉफिट का रेट होगा वो देख लीजिए इसको, हम्म, तो ये देख रहे हैं ना कि इसको आप ये 20% अगर लागत में 20% जोड़ के भेजा जाता है तो वही रेट अगर कन्वर्ट किया जाए तो सेलिंग प्राइस पे क्या कन्वर्ट, उतना ही प्रॉफिट में क्या कन्वर्ट होगा। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन में होता क्या है कि एजम्पशन लेते हैं, माना कि मेरी जो लागत है वो है सौ रुपये, ठीक है। अब देखिए और हमारा जो प्रॉफिट कितना है उस रेट के हिसाब से बीस है, तो इस हिसाब से अगर सेल्स निकाली जाए तो क्या होगी, एक सौ बीस होगी। ये सेल्स है, ये cost है, ये हमारा प्रॉफिट है। अब अगर इसी रेट को हम सेलिंग प्राइस पे कन्वर्ट करें तो ये ऐसे कन्वर्ट होगा ट्वेंटी अपान वन ट्वेंटी, यानी कितना परसेंट आएगा, twenty upon one twenty into hundred ये हो जाएगा। तो जीरो से जीरो कैंसिल कर दीजिए आप। इसके बाद ऊपर यानी दो सौ, ये ऊपर दस से जाके गुणा होगा तो दो सौ बटे बारह क्या होगा, दो सौ बटे बारह, इसका मतलब सौ बटा छः, तो सौ बटा छः तो ये सोलह सही दो बटा तीन, जब आप इसको काटेंगे तो ये आएगा सोलह सही दो बटा तीन, ऑप्शन नंबर डी होगा। ठीक, ये हो गया। अगला, देनदार विधि से शाखा खाते के निर्माण की प्रकृति है। देनदार विधि यानी एक ब्रांच डेप्ट मेथड है, एक मेथड है बनाने का, उस विधि से उसकी प्रवृत्ति क्या होती है कि इसकी शाखा खाते की, तो शाखा खाते की जो प्रकृति होती है, शाखा खाते की प्रवृत्ति यानी ये ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या नॉमिनल नेचर होता है, क्या नॉमिनल नेचर होता है। अब अगला क्या है कि आश्रित शाखा की दशा में लाभ निर्धारण विधियों की संख्या है। आश्रित शाखा की दशा में लाभ निर्धारण की कितनी विधियां हैं, तो चार है। कितनी? चार है। अब ये BRANCH ACCOUNT से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गए। ऐसे ही क्वेश्चन और आपको मिलते रहें, इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल से जुड़े रहें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक करें, कमेंट करें, ठीक है। Thank you.